हेलो दोस्तों, स्पॉटलाइट चैनल में आपका स्वागत है। जैसे कि आप सभी को मालूम है कि UGC NET JUNE 2020 के एग्जामिनेशन की शुरुआत 24 सितंबर से हुई थी, जिसका आखिरी एग्जाम ठीक एक महीने के बाद 23 अक्टूबर को खत्म हो रहा है। आप सभी को मालूम है कि एनटीए ने जेईई एडवांस और नीट का रिजल्ट DECLARE कर दिया है, जिससे कि अनुमान लगाया जा सकता है कि UGC NET जल्द ही नेट का रिजल्ट भी DECLARE करने वाला है। तेईस अक्टूबर को खत्म हो रहे एग्जाम का परिणाम संभवतः तेरह नवंबर को घोषित कर दिया जाएगा। ये कैसे आप सोच रहे होंगे कि आपके पास प्रूफ क्या है, तो चलिए हम ये जान लेते हैं। मेरा एक थोड़ा सा किया गया रिसर्च जो आपको यह DECLARE कर देगा, क्लियर कर देगा। अगर आप देखें कि 2019 में 2 से 6 दिसंबर के बीच UGC ने एग्ज़ाम कंडक्ट करवाए थे, जिसका रिजल्ट 24 से 25 दिनों के अंदर यानी कि 31 दिसंबर को DECLARE कर दिया था। ठीक वैसे ही अगर बात की जाए 2018 की, तो UGC ने 2018 में 18 से 22 दिसंबर के बीच दो शिफ्टों में एग्ज़ाम कंडक्ट किया था, जिसका परिणाम 14 दिनों के अंदर DECLARE कर दिया गया था, जिससे कि यह अनुमान लगाया जा सकता है कि UGC NET जिस तरह से हर बार एक महीने से दो महीने के बीच के अंदर रिजल्ट और एग्ज़ाम कंडक्ट करवाता है, ठीक वैसे ही इस बार भी UGC NET 23 अक्टूबर को ख़त्म हो रहे एग्ज़ाम का परिणाम संभवतः 23 नवंबर तक DECLARE कर देगा। दोस्तों, नेट से जुड़ी ऐसी अपडेट पाने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, क्योंकि मैं भी एक नेट का स्टूडेंट हूँ और मुझे मालूम है कि आपको किस तरह से अपडेट रहना पड़ता है UGC NET से लेकर के, तो इसलिए मैं आपको अपडेट करता रहूँगा। प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए।